हेलो फ्रेंट्स, कंटीनू करेंगे ये टॉपिक को, ये वर्ब सिरीज का पार्ट टू है, जनराल इंग्लिश प्रैक्टिस का, तो सबसे पहला कोशन देखेंगे इसमें, वेन केलिमेटी फ्रैल दा विलेज, ठेफेसे इट ब्रेवली, तो बैसिकली इसमें एरठ क्या हो सकता है इस संट्स में, फ्रै말ेटी फैल वीलेज, फैल वर्ड जो हमेशा एक प्रिपोजिशन के साथ आता है, फैल। थे उवलेज, फैल ओवर छीज के उपर गिरना, जब ये फैल टो मेंनिंग इस इसूरल नर्ना रहे मतलब यहां पर कोई। गटना घटित हो यहां पर यहां पर when calamity befell the village, okay, so right word हो जाएगा, befell, यहाँ पर इजे कि मैंने यहाँ पर दे भी दिया है, आपको हिंट में, okay, fall and befall, यह दोनों confusing words होते है, fall का मतलब होता है गिरना, befall का मतलब होता है, कोई गटना गटित होना, तो जब calamity या कोई आपदा गटित होई इस village में, तो उनोंने bravely उसका सामना किया, आई ये next question कि तरफ बढ़ते हैं, the assassin was convicted and ordered to be hung, इसमें क्या error है, आप कोशिश करिए, fine करने की, the assassin जो murderer था, he was convicted, okay, उसको सजा हुई, और उसको fancy देने की सजा हुई, he was ordered to be hung, तो आईए इसमें देख लेते हैं, confusing pair क्या होता है, इसमें, देखिए, इसमें basically दो words होता है, friends, hang, hang, दो words नहीं, basically word टो एक होता है hang, पर इसके meaning दो हो सकते हैं, ये आपको यहाँ पर याद रखना है, और सीखना है, एक meaning तो होता है hang का, यह वाला, जो first वाला hang है, यहाँ पर इसका meaning होता है, fancy, fancy देना, okay, जो दूसरा यह वाला word है, इ hang, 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 so, इनके first or second form of the verb है, अगर fancy के sense में use हो रहा है, तो hang, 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 यह उनके first or second form होता है, ठीक है, तो यहाँ पर fancy के sense में use हो रहा है, तो assassin was convicted and ordered to be hanged, यहाँ पर जो correct word हो जाएगा, यह हो जाएगा, hanged, okay, now moving on to 12th question, if I leave now, I will not be able to return back before 9pm, तो friends, इसमें error क्या हो सकता है, यहाँ पर देखिए, आप इस world पर focus करें, return back, यह याद रखिएगा, कभी भी return जो है, return के साथ back या कोई और preposition नहीं आता है, okay, return का मतलब होता है, वापिस आना, तो return के साथ back नहीं आएगा, so I will not be able to return before 9pm is the correct word, इसी तर में एक वर्ड होता है, enter, enter के साथ कभी भी into नहीं आता है, enter plus into नहीं आता है, okay, he is entering into the hall, so this is the wrong user, he enters the hall, okay, आई यह next word दिखता है, next है, question number 13, when the company offered him a purse on his retirement, he refused to agree it, तो इस sentence में friends, purse का मतलब होता है, एक तो होता है handbag, okay, जो ladies purse होता है, दूसरा meaning होता है, इसका reward, या कोई price देना, so when the company offered him a purse, जब उसकी company ने उसे price दिया, उसके retirement पे, so he refused to agree it, यह यहाँ agree जो word यूज हुआ है, यह बहुत ही senseless की तरह के से यूज हुआ है, उसने agree नहीं किया, या उसने accept नहीं किया, यह जो correct वर्ड होगा है यहाँ पर, उसने accept नहीं किया, he refused to accept it, यहाँ पर agree नहीं होना चाहिए, he refused to accept it, okay, 14th question है, the timid creature was driven into a narrow lane, where it was slued by the kidnapper, इसमें आपको error find करना है, timid creature मतलब होता है, जो जिसको आप hypnotize कर सको, जो बहुत ही जुका हुआ होता है, okay, timid creature जिसको हम tame कर सकते हैं, okay, tame करना, तो, timid creature was driven into a narrow lane, एक पतली गली में, किसी जानवर, गलेटस से कोई जानवर है, उसको पतली गली में, जो है, लाया गया, he was driven into a narrow lane, where it was slued by the kidnapper, okay, यह verb यहाँ पर use होई है, यह verb slued, जो की wrong way में है, इसका correct uses हम लोग सीखेंगे, friends, देखिए, slay, slu and slain, तो, basically, जो verb है यहाँ पर, वो है slay, slay का मतलब होता है, kill, kill करना, मारना, okay, एक narrow lane में एक creature को लाया गया, उसको वहाँ पर उसका वद कर दिया गया, तो, slay का मतलब होता है, kill करना, तो, इसके first form होता है, slu, second form होता है, slain, okay, verb का first form, sorry, first form slay है, second and third form होता है, slu and slain, तो, यहाँ पर जो word use होता है, correct होता है, it was slain by the kidnapper, यहाँ पर use होना चाहिए, slain, third form होता होता है, okay, it was slain by the kidnapper, I hope you are enjoying the lecture and friends, do not forget to subscribe to my channel, I will keep bringing such educational videos, on this channel, 15th question is, being implicated in a murder case, being implicated in a murder case, he was conclusively suspected for all the unsolved murder cases, okay, तो friends, implicated का मतलब क्या होता है, proven किसी भी crime में उसको prove कर देना, okay, to have committed a crime, so being implicated in a murder case, he was conclusively, conclusively का मतलब क्या होता है friends, conclusively का मतलब होता है, to put an end to a debate, और कोई किसी चीज़ का final result तक पहुँचना, तो, he was suspected for all the unsolved murder cases, तो यहाँ पर conclusively और suspected डोनों एक साथ आ रहा है, यह थोड़ा सा, जो है, permissible नहीं है, friends, यह जो है, senseless भी है, ठीक है, conclusively मतलब होता है, कि आप पूरी तरह से sure हो रहा है, पक्का है, और यहाँ पर एक तरह से use हो रहा है, तो दोनों contradictory है, तो यहाँ पर यह conclusively नहीं आएगा, okay, सो correct sentence क्या हो जाएगा, being implicated in a murder case, he was suspected for all the unsolved murder cases, यहाँ पर conclusively नहीं आएगा, 16th question देखता है, my brother thinks that somebody must have dared him steal the scooter, अब इस question में, friends, बहुत ही बहुत important concept सीखने जा रहे हैं, इस पर ध्यान से पूरा focus करिएगा, okay, तो इसमें आप पहले अपने आएटे पर guess करिए, क्या error हो सकता है आपर, तो यहाँ पर देखी, मैंने hint अटा दिया है इसका, यह basically model verbs and main verbs, इस concept के बारे में हम लोग जानेंगे इस question के through, एक second, तो model and main verb, देखे, model verb क्या होती है, friends, model verb होती है, जो helping verb होती है, जो आपके main verb के साथ लगके, इनको help करती है, model verb और main verb, okay, जब भी आपका जो word dare है, जैसे इसके बारे में आप सिखेंगे, तो dare जो होता है, it can be used as a model verb, okay, it can be used as a model verb, और model verb as well as a main verb, तो पहले model verb का बारे में सीख लेते हैं, model verb के बारे में जब भी यूज होता है, example साथ देखते हैं, okay, model verb की तरह यूज होगा, तो he dare, example, he dare not cheat anyone again, he dare not cheat anyone again, इस मैंने short form में लिखा हुआ है, okay, so model as a helping verb की तरह यूज होगा, तो ये important point है friends, ये हमेशा negative sentence में ही यूज होता है, as a model verb only in negative sentences में ही यूज होता है, he dare not cheat anyone again, देखिए, यहाँ पर main verb है cheat, okay, dare as a helping verb यूज हो रहा है, और not लग गया है, तो ये negative sentence है, तो ये आपको बहुत ही ध्यान से याद करना है, model verb की तरह जब भी dare use होता है, okay, ये dare के साथ चाथ आप एक word और है need, इसके साथ इन दोनों का आप एक साथ सीख सकते हैं, ये दोनों का एक साथ चलता है, dare जब भी model verb की तरह है, helping verb की तरह होता है, जैसे dare not cheat again, तो cheat main verb है, dare helping verb है, और ये हमेशा negative sentence में यूज होता है, और एक concept और इसमें, इसमें जो है कभी भी two, two क्या होगा, infinitive verb, जो two plus v1 की तरह होती है, वो use नहीं होगा, तो कभी भी as a model verb की तरह, आप summarize कर लेता हैं, जो हमने याप पर सीखा, एक बार, एक second, देखे friends, अगर model verb की तरह, यूज हो रहा है, dare, तो पहला point आपको याद रखना है, कि वो sentence negative होना चाहिए, sentence negative होना चाहिए, और उसमें, two plus v1 वाला form जो है, नहीं use होगा, ओके, यह दो point आपको हमेशा याद रखना है, और इसी तरह, अगर main verb की तरह use हो रहा है, तो क्या होगा, अगर main verb की तरह use हो रहा है, dare या फिर need, main verb में हमेशा पहला point हो जाएगा, यह चोगे, two plus v1 की तरह use होता है, main verb की तरह two plus v1 में आना चाहिए, she does not dare to go there, she does not dare to go there, यह example एक sentence का, dare to go there, तो यहाँ dare देखिए, main verb है, she does not dare, वो कभी भी साहस नहीं करती है, वहाँ जाने का, तो dare main verb की तरह use हो रहा है, तो यहाँ पर two plus verb का first form आ जाएगा, to go, to go, go is the first form, go went gone, to go, देखिए, two plus verb का first form आ रहा है, यह main verb में जब भी use होगा, यहाँ पर two plus v1 का form आएगा, यह हमारी learning थी friends, इस sentence से, तो अब यहाँ पर आपके लिए बहुत असान होगा होगा, error find करना, error क्या हो जाएगा, somebody must have dared him, यहाँ पर अब देखिए, यह main verb है यह helping verb है, यह main verb है, यहाँ पर कोई भी, आपकी, यहाँ पर two plus v1 का form यहाँ पर लग जाएगा, यह steel v1 है, देखिए, फर्स फर्म उपदी वर्ब है, steel stolen stolen, तो यह सही हो जाएगा, यहाँ पर two लग जाएगा, बैसिकली, तो sentence आपका सही हो जाएगा, यह अच्छा concept आपको याद रखना है, आगे बढ़ते हैं, 17th question, यह देखिए, बैसिकली फ्रेंड्स, यह परलेलिजम का एक जो है, अब हमेशा याद रखिएगा, इस तरह के questions में, वर्ब जो हमेशा parallel में यूज होती है, देखिए, यहाँ पर was के साथ हमेशा past form आएगा इसका, यहाँ पर could हो जाएगा, can, could यह सब ability शो करने के लिए यूज होता है, देखिए, यहाँ पर could हो जाएगा, 18th question देखते है, हरीश needs not come here as it is getting dark, मैंने आपको बताया था, इस नीड और डेर जैसे, यहाँ पर need उस होगा, यहाँ डेर, दोनों same concept होते हैं, दोनों के लिए applicable, जो अपने डेर के लिए सीखेते हैं, वही needs के लिए हैं, तो यहाँ पर, हरीश needs not come here, यहाँ पर जो need है, यह जो है, as a main verb जो हिनोंने, needs, अगर main verb की तरह यूज होती है, needs लिखते हैं, he needs to come here, he needs to come here, यह main verb है, जैसे तो s आएगा, पर अगर यहाँ पर देखा जाने, he needs not come here, यह model verb जो हो रहा, he need not, तो model verb में s नहीं आता है, यहाँ पर खाली need हो जाएगा, main verb क्या होगी, यहाँ पर come here, यहाँ पर जो main verb है, वो है, come, इसका model verb की तरियोज हो रहा है, तो model verb में कभी भी, s नहीं आएगा, यह सब छोटे-छोटे points हैं, आपको याद रखने हैं friends, okay, 18th question की तरफ देखते हैं, he dare not to go there, अब friends, यह आपके लिए एक तरह से homework question है, comment box में बताइएगा, 19th का क्या answer होगा, बता सकते हैं, I used to play hockey, when I was 10 year old, I used to play, अच्छा, यह भी बहुती common error है, friends, when I was 10 year old, जै कि I used to, used यहाँ पर present form में उज़ हुआ है, और जो second sentence है, was, जो यहाँ पर, मैंने पहले बताया था आपको, हमेशा parallel, verbs हमेशा parallel ही उज़ होते हैं, यहाँ यह past tense है, तो यह भी past tense होगा, तो यहाँ पर correct हो जाएगा, I used to, ठीक है, इसका जो correct form हो जाएगा, वो हो जाएगा, I used to, और used to के साथ, हमेशा verb का first form आता है, तो used to, यहाँ पर D लग जाएगा, I used to play hockey, second question देखते हैं, 21, A soldier could fight for his country, and save his country's honor, ओके, तो सबसे पहले तो देखते हैं, यहाँ पर, वर्प का जो structure हो कैसे है, A soldier could, could fight, could जो है, मतलब दर्शारा है, यह past tense है, save, और save his country's, और save जो है, present form दर्शारा, तो यहाँ पर जो है, जो है mismatch है, तो अगर हम देखेंगा, soldier could fight for his country, यह basically soldier की capacity, दिखाने का sense नहीं है, यहाँ पर, यह तरह से moral obligation की बात हो रही है, कि एक soldier को fight करना चाहिए, और अपनी country का honor बचाना चाहिए, तो यहाँ पर जो सही word होगा, use होगा, could ना use करके, यहाँ पर must use होना चाहिए, ठीक है, a soldier must fight for his country, and save his country's honor, so 22 question देखते हैं, I would rather die than bag, तो हमेशा एक बात याद रखीगा, यह जो rather होता है, हमेशा rather के साथ than आता है, ठीक है, तो यह then गलत हो जाएगा, कि मैं मरना पसंद करूँगा, भीक मांगने से, I would rather die than bag, 23 question देखते हैं, run fast, lest you will miss the train, यह भी एक बहुत important learning है, हमेशा याद रखीएगा, अगर आप guess pipe कर पा रहे हैं, इसमें क्यार है, तो less के साथ, जो हमेशा should use होता है, ठीक है, less के साथ, हमेशा should होता है, तो will नहीं आएगा है आपर, lest you should miss the train, 24th question है, he hoped that he will pass the exam with flying colors, ओके, तो 24th question में देखिए, friends के error हो सकता है, यह again आप सबसे पहले, किसी भी sentence में, parallel structure देखा कर, यह verbs का, hoped, hoped जो है past में है, that he will pass, will तो future tense हो गया, ठीक है, तो यहाँ पर, he hoped that he will pass exam with flying colors, यह अगर past tense है, तो यहाँ भी past tense आना चाहिए, तो will का past tense हो यहाँ आगा, okay, hoped के साथ, would ही parallel structure में fit होगा, तो यह कुछ friends कुछ questions, वीडियो अच्छा लगा हो, तो ज़रूर लाइक और शेयर और सब्स्राइब कीजिएगा, ताकि मुझे motivation मिले, आप लोगों के लिए ऐसे ही, एजुकेटिव वीडियो ब्राने का, यह friends मेरे कुछ credentials है, आप लोग इन्हें देख सकते,